Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, AIIMS ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है, इनमें इंफ्रास्ट्रक्चर, टीचिंग फैसिलिटी, इसमें जो हॉस्पिटल का पेशेंट फ्लो है ये काफी अच्छा होने के कारण स्टूडेंट इनको काफी लाइक कर रहे हैं पिछले दो सालों से। अभी इसमें fees सबसे कम होती है और सबसे बड़ी बात यह है कि जो स्टूडेंट AIIMS से mbbs करता है उसको 50% इंस्टीट्यूशनल कोटा मिलता है, यानी कि जिस AIIMS से वो mbbs करता है उस AIIMS में इंस्टीट्यूशनल कोटा 50% मिलेगा। पीजी के लिए आईएनआईसीटी का Exam होता है, ये साल में दो बार होता है और आईएनआईसीटी में 50% इनके लिए कोटा होता है। हालाँकि नीट पीजी में state quota लागू नहीं होता है, लेकिन 50% सीटें ऑल इंडिया में आ जाती हैं, इसलिए जो AIIMS से mbbs करते हैं उन स्टूडेंट को कोई नुकसान नहीं होता है, इनको फायदा ही होता है। आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि AIIMS की category wise expected cut off क्या रह सकती है और क्या हमें AIIMS लेना चाहिए या फिर टॉप के स्टेट के medical कॉलेजेस लेने चाहिए। तो मैं आपको बता दूँ, सबसे पहले अगर आपको ये पुराने AIIMS मिल रहे हैं, पुराने AIIMS का मतलब AIIMS दिल्ली, भुवनेश्वर, इसके बाद में जोधपुर, भोपाल, ऋषिकेश, रायपुर, नागपुर, पटना और आजकल बठिंडे की भी काफी रैंक जा रही है, तो बठिंडा, अगर ये AIIMS आपको मिल रहे हैं तो आप टॉप medical college छोड़ सकते हैं अपने स्टेट का और इन AIIMS में admission ले सकते हैं। इन AIIMS के लिए आप admission ले सकते हैं। अब जो आपके नए वाले AIIMS हैं, जैसे 18 का है, 19 का है, 20 का है और एक 21 का है, अगर आपको ये मिल रहे हैं तो आपको फिर स्टेट का टॉप medical college लेना चाहिए। स्टेट का टॉप medical college लें। अगर स्टेट का टॉप medical college नहीं मिल रहा है आपको, फिर आप इन AIIMS को प्रिफेर करें, फिर आप इन AIIMS को ले सकते हैं। तो ये तो हो गया कि आपको AIIMS कब लेना है। बाकी धीरे-धीरे ये AIIMS पुराने होते जा रहे हैं और इनमें कोई किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है, सभी कुछ सही है। और सबसे बड़ी बात यह है कि fees इनकी सबसे कम है। हम देख रहे हैं कि medical कॉलेजेस में भी fees काफी ज्यादा है, तो जिन स्टूडेंट्स के लिए जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम आती है उनके लिए AIIMS में admission लेना बेटर रहता है। अब आप यहाँ category wise cutoff देख सकते हैं, हर एक कैटेगरी की मैंने ये cutoff है प्रेडिक्ट की है। ये इससे आपको एक Idea मिल सकता है कि कौन से AIIMS में कितनी cutoff जा सकती है, तो उसके अकॉर्डिंग आप प्लान कर सकते हैं। AIIMS Delhi you are 55, EWS 220, OBC 250, SC 990 और एसटी 2150 cutoff रह सकती है। इसमें भुवनेश्वर की 570, 1700 EWS, 1750 OBC, एससी 8100 और एसटी 26200 cutoff रह सकती है। AIIMS जोधपुर की यूआर category 650 cutoff रह सकती है। AIIMS भुवनेश्वर और जोधपुर में दोनों में ज्यादा अंतर नहीं रहता है, कभी AIIMS भुवनेश्वर की cutoff ज्यादा चली जाती है तो कभी AIIMS जोधपुर की ज्यादा चली जाती है। अभी ये एक दो साल में हमने देखा है कि AIIMS जोधपुर की दिल्ली के बाद सबसे ज्यादा cutoff जाती है इसमें। तो यूआर 650, ईडब्ल्यूएस 1150, ओबीसी 1200, एससी 7900 और एसटी 15900 cutoff रह सकती है AIIMS जोधपुर की। भोपाल की बात करें तो यूआर category 585, EWS 1350, OBC 1380, SC category 8900 और एसटी 20400 cutoff रह सकती है भोपाल की। ऋषिकेश भी अच्छा इंस्टीट्यूट है, यूआर 970, ईडब्ल्यूएस 1750, ओबीसी one, sorry 2100, SC 12850 और एसटी 23600। रायपुर की भी ऐसे रह सकती है cut off 1500 UR, EWS 2300, OBC 2350, SC 19300 और एसटी 27300 रह सकती है। नागपुर की भी cutoff काफी ज्यादा जाती है, यूआर 2400, 2550 ईडब्ल्यूएस की रह सकती है। इसके बाद में इतनी ही cutoff रह सकती है ओबीसी की और एससी की 19,300 और एसटी की 27,300 cutoff रह सकती है। नागपुर की 2400 cutoff रह सकती है यूआर पर, 2550 रह सकती है ईडब्ल्यूएस, ओबीसी 2600 रह सकती है और 20200 रह सकती है एससी category और एसटी category 40700 रह सकती है। यहाँ पर AIIMS पटना की बात करें तो 2300 यूआर category की रह सकती है, 2350 ईडब्ल्यूएस, 2400 ओबीसी, 28000 एससी और 54400 एसटी category की cutoff रह सकती है। अगर बात करें हम बठिंडा की, काफी ज्यादा cutoff जाती है, 2000 यूआर category, ईडब्ल्यूएस 4200, ओबीसी की भी इतनी ही रह सकती है, एससी की 27500, एसटी की 52100। मंगलागिरी 3500 यूआर category की रह सकती है, ईडब्ल्यूएस की 3600 रह सकती है, ओबीसी की 4100, 52000 रह सकती है एससी की और 56000 रह सकती है एसटी की। गोरखपुर में 4100 यूआर category की रह सकती है, ईडब्ल्यूएस की 4150 रह सकती है, 4600 ओबीसी की रह सकती है, 39000 एससी और 63200 एसटी की cutoff रह सकती है गोरखपुर की। कल्याणी की बात करें तो आजकल इसकी भी cutoff काफी रहने लग गई है, 4200 की नियर बाई यूआर category जा सकती है, 4300 ओबीसी सॉरी ईडब्ल्यूएस जा सकती है, ओबीसी 4600, 26000 जा सकती है एससी और 72 या 73000 जा सकती है एसटी category कल्याणी की। राजकोट गुजरात का अच्छा इंस्टीट्यूट आने लग गया है अभी, 6500 cutoff जा सकती है यूआर की, ईडब्ल्यूएस 6700, और इतनी ही कट ऑफ ओबीसी की जा सकती है, 32,000 कट ऑफ जा सकती है एससी की और 63,600 कट ऑफ जा सकती है एसटी category की। बीबी नगर हैदराबाद की करें बात हम तो 7,000 के near by UR, 7,500 EWS, 8,000 OBC, 39,500 SC और 62,200 एसटी category की कट ऑफ जा सकती है। रायबरेली की बात करें तो 4500 जा सकती है यूआर category की, 4600 जा सकती है ईडब्ल्यूएस की, 5700 जा सकती है ओबीसी की, 38,500 जा सकती है एससी की और 65,500 जा सकती है एसटी category की। बिलासपुर की बात करें तो 3000 जा सकती है यूआर category की, 4000 ईडब्ल्यूएस की, ओबीसी की 5500 जा सकती है, 34,000 जा सकती है एससी की और 62,500 जा सकती है एसटी category की। देवगढ़ भी अच्छा इंस्टीट्यूट है, 7000 जा सकती है यूआर की, 7500 EWS, 8200 OBC, 43,500 SC and 77,600 ST category की कट ऑफ जा सकती है। गुवाहाटी की कट ऑफ थोड़ी सी डाउन जाती है, 8000 UR, 8200 EWS, 8700 OBC, 46,000 जा सकती है एससी की और 73 जा सकती है एसटी category की। जम्मू की बात करें तो 6700 कट ऑफ जा सकती है, क्योंकि इस बेल्ट के बच्चे जम्मू को काफी लाइक करते हैं। अभी 7000 जा सकती है ईडब्ल्यूएस, 9100 ओबीसी, 47,200 एससी और 81,300 एसटी category. सबसे डाउन कट ऑफ जाती है मदुराई AIIMS की और ये 21 का इंस्टीट्यूट है। यूआर category की 11,500 कट ऑफ जा सकती है, ईडब्ल्यूएस की 12,000 जा सकती है, ओबीसी की 12,500 जा सकती है, एससी की 52,300 कट ऑफ जा सकती है, एसटी category की 84,900 कट ऑफ जा सकती है। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, इसके नियर बाई आपकी कट ऑफ जा सकती है AIIMS की। आप अपने Marks इस रैंक के अकॉर्डिंग देख लें कि आपके कितने Marks आ रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग आपका कहाँ सिलेक्शन हो सकता है। तो इस प्रकार से आप प्लान कर सकते हैं AIIMS के लिए। AIIMS के लिए अगर नए AIIMS में भी आपका admission हो रहा है तो वहां भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब बात करते हैं, अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी all india quota, state ayush, veterinary सभी के लिए बुक अवेलेबल है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इसमें खास बात यह है कि इसमें 2023 के लिए चॉइस फिल, चॉइस लिस्ट दे रखी है, कैसे आपने चॉइस फिल करनी है। इसमें 4 साल की प्रीवियस ईयर की कट ऑफ दे रखी है। ऐसे ही state quota में सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। बॉन्ड्स वगैरह के बारे में, हर एक स्टेट के प्रोसेस के बारे में, अदर स्टेट में कैसे admission लेना है ओपन कोटा में, उसके बारे में भी जानकारी दी गई है इसमें। मैं सोचता हूँ ये बुक आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो ये जानकारी थी AIIMS की एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में, कितनी रह सकती है, आपको कौन सा AIIMS लेना चाहिए उसके बारे में जानकारी थी। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, लेकिन आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें क्योंकि इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन हम लेकर आते रहते हैं। नीट रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर आपको मिलेगी। तो नई अपडेट के साथ फिर से आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।